दोस्तों, आज हम बात करेंगे यूक्रेन के प्रेसिडेंट जेलेंस्की के बारे में, जो कि बहुत ही चर्चा में रहे हैं। जेलेंस्की पहली बार यूक्रेन के प्रेसिडेंट के तौर पर टीवी स्क्रीन पर दिखे थे, तब वो एक चर्चित कॉमेडी सीरीज़ में किरदार निभा रहे थे। लेकिन ऑन स्क्रीन जो दिखा वो रियल लाइफ में हुआ और अप्रैल 2019 में वो वास्तव में यूक्रेन के राष्ट्रपति बन गए और अब वो साढ़े चार करोड़ की आबादी वाले यूक्रेन के नेता हैं और रूस के आक्रमण का सामना भी कर रहे हैं। Servant of the people series में उन्होंने एक हिस्ट्री के टीचर का किरदार निभाया था, जो किस्मत से देश का राष्ट्रपति बन जाता है। उस विनम्र शिक्षक का भ्रष्टाचार के खिलाफ दिया गया बयान आज ऑनलाइन वायरल हो रहा है, जो कि उस समय उस सीरियल में भी था। ये एक ऐसी दिलचस्प कथा थी जिसने राजनीति से निराश यूक्रेन के लोगों में एक नई उम्मीद पैदा की थी और आज वो किरदार वास्तव में विश्व के सामने एक प्रमुख रूप से अपनी आवाज़ उठा रहा है। जेलेंस्की पूर्व में शांति और साफ राजनीति के वादे के साथ राजनीति में आए और अपनी पार्टी का नाम सर्वेंट ऑफ द पीपल्स रखा। अब यूक्रेन पर रूस के आक्रमण ने इस राष्ट्रीय नेता को अंतर्राष्ट्रीय संकट के केंद्र में ला दिया है। फिर से रूस के साथ शीत युद्ध की यादें ताज़ा हो गई हैं। चवालीस वर्षीय, जी हाँ, 44 इयर्स के इस राष्ट्रपति के सामने अपने देश को सुरक्षित रखने और अंतर्राष्ट्रीय समर्थन हासिल करने की चुनौती है। अगर देखा जाए इनका सफ़र तो नाटकीय ढंग से बने राष्ट्रपति। उन्होंने राष्ट्रपति बनने के लिए पारस जो एक पारंपरिक रास्ता था वो कभी नहीं अपनाया। यूक्रेन के बीच शहर क्रिवी री में यहूदी परिवार में पैदा हुए। जेलेंस्की ने कीव नेशनल इकोनॉमिक यूनिवर्सिटी से लॉ की डिग्री हासिल की, लेकिन वास्तव में वो एक आर्टिस्ट थे और जो कि डिफरेंट टीवी सीरियल्स और ड्रामा करते रहे और कॉमेडी के क्षेत्र में उनका ऑनलाइन बहुत सारे एपिसोड्स भी आते रहे। युवा अवस्था के दौरान वो रूसी टीवी पर कॉमेडी शो में नियमित तौर पर शामिल हुए। 2003 में उन्होंने एक टीवी प्रोडक्शन कंपनी बनाई जो उनकी कॉमेडी टीम के वार्ताल 95 के नाम पर थी, ये कामयाब रही। उनकी कंपनी ने यूक्रेन के वन प्लस वन नेटवर्क के लिए शो प्रोड्यूस किए। इस कंपनी के विवादित अरबपति मालिक इहोर ने बाद में राष्ट्रपति पद के लिए जेलेंस्की की उम्मीदवारी का समर्थन किया। हालांकि साल 2010 के दशक में टीवी और फिल्मों में उनका करियर, जेलेंस्की का करियर बढ़िया चल रहा था। साल 2009 में उन्होंने love in the big city और 2012 में जेलेंस्की बनाम नेपोलियन फिल्में बनाई। सर्वेंट ऑफ द पीपल 2014 में ये एक बहुत बड़ा सीरियल था जो वन प्लस वन नेटवर्क पर प्रदर्शित हुआ और यहाँ से जेलेंस्की की पूरी किस्मत पलट गई। चुनाव हुए, राष्ट्रपति चुनाव में उन्होंने 73.2 तिहत्तर दशमलव दो प्रतिशत मत हासिल किए और 20 मई 2019 को उन्होंने यूक्रेन के छठे राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली। इस संकट के दौरान जहां पर रूस जैसे, इस संकट के दौर में जहां पर रूस जैसी सुपर पावर लगातार यूक्रेन के ऊपर अटैक कर रही है, एक उम्मीद थी, एक लोगों के मन में विश्वास था कि जिस तरीके से जेलेंस्की ने अपने तीन साल पिछले अपने देश को दिए हैं वो यहाँ पर भी डटे रहेंगे और अभी तक जो रुझान है निश्चित रूप से रूस से कमज़ोर होने के बाद भी जेलेंस्की ने एक बहुत ही परिपक्व तरीके से, एक मैच्योर तरीके से अपने राष्ट्रपति पद की गरिमा को बनाए रखा है और अपने देश के हित में जो कर सकते हैं वो कर रहे हैं।